Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज बात करने वाले हैं Volkswagen Taigun 1.0 TSI Comfort Line model की। ये बेस मॉडल है और इसका ओवरव्यू देखते हुए, चारों तरफ देखते हुए एक प्रोफाइल मैं आपको इसके बारे में कुछ बातें बता रहा हूँ। जैसे कि इसके प्राइस की बात करें तो इसके प्राइस ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिल जाएंगे। थोड़ा बहुत अलग-अलग राज्यों में प्राइस में थोड़ा डिफरेंस देखने को मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं इसके माइलेज की। तो इसके माइलेज को एरिया में माइलेज की बात करें तो 19.2 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज निकल कर आता है और सिटी माइलेज की बात करें तो 12 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज निकल कर आता है। Fuel type a petrol engine मिलेगा इसके अंदर और इंजन डिस्प्ले डिस्प्लेसमेंट सीसी की बात करें तो 999 सीसी का इंजन है, थ्री सिलेंडर इंजन मिलता है। मैक्सिमम पावर की बात करें एक सौ तेरह पॉइंट अट्ठानवे B H P power generate करता है 5000 से 5500 आर पी एम पर। वहीं पर मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो एक सौ अठहत्तर एन एम पावर जनरेट करता है 1750 ई आर पी एम से 4500 E R P M. Seating capacity 5 लोगों के बैठने की सीट इसके अंदर है और ट्रांसमिशन मैनुअल टाइप मिल जाएगा आपको। बात करते हैं इसकी बॉडी टाइप की तो एस यू वी टाइप की बॉडी मिलती है और ग्राउंड क्लियरेंस लगभग एक सौ अट्ठासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। तो ओवरव्यू ये कार काफ़ी अच्छी है, बहुत अच्छी है और काफ़ी अच्छे features इसके अंदर मिलते हैं। जैसे फॉक्सवैगन का ये बेस मॉडल है तो बेस मॉडल ही इतना अच्छा है और इसकी डिमांड इतनी ज़्यादा है कि बहुत ज़्यादा डिमांड के साथ में ये बाज़ार में धूम मचा रहा है। बात कर लेते हैं डिमेंशन और कैपेसिटी की, तो लेंथ इसकी बयालीस सौ इक्कीस एम एम है, विड्थ सत्रह सौ साठ एम एम की मिल जाती है और हाइट सोलह सौ बारह एम एम की मिलती है। तो ये इसका एक मैंने आपको डिमेंशन और कैपेसिटी की बात बता दी। तो फ्रंट में मिलता है लोगो और लोगो के साथ में लोगो के ऊपर मिलती है एक ग्रिल मिलती है और काफ़ी शानदार लुक में ये आपको मिलेगी। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही आगे का जो बम्पर है बहुत ही सुंदर बनावट के साथ में दिया गया है। हेलोजन लैंप मिल जाते हैं लाइटों में और आप देख सकते हैं, और इसमें बहुत ही कटिंग और फिनिशिंग के साथ में इस कार का पूरा ही स्ट्रक्चर बनाया गया है। टायर इसके अंदर सीएट के टायर मिल जाते हैं, एलॉय व्हील नहीं मिलते, 16 इंच के व्हील मिलते हैं और फॉक्सवैगन की लोगो मिल जाता है। यहाँ पर काफ़ी जगह टायरों के बीच में आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर ये पूरी ही कार में चारों तरफ एक प्लास्टिक का ही है, ब्लैक कलर का, ताकि कोई किंकोड़ी लग के कलर को फेड ना करे। ऊपर छत पे आते हैं तो रूफ रेलिंग मिल जाती है, काफ़ी सुंदर बनावट बना देती है इसकी। और पीछे की साइड में एंटीना लगा हुआ मिल जाएगा। पेट्रोल डलाने के लिए राइट साइड पे आपको ऑप्शन मिल जाता है और पीछे की जो लाइटें हैं बहुत सुंदर हैं और यहाँ पर फॉक्सवैगन का लोगो मिल जाता है पीछे की साइड में। और ये, ये यहाँ से इसके बूट को खोलते हैं तो बूट स्पेस इसमें तीन सौ पचासी लीटर का मिल जाता है, तो काफ़ी बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है और इसमें काफ़ी अच्छे से सामान शॉपिंग करके आप रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं। तो ये भी है। और इसमें ही नीचे की साइड में एक टायर मिलता है, तो taigun का यहाँ पर लोगो मिलता है, कार की ब्रांडिंग मिल जाती है, फॉक्सवैगन की ब्रांडिंग मिल जाती है और तीन सेंसर इसमें मिल जाते हैं पीछे की साइड में, एक बीच में, दो साइडों में। तो ये काफ़ी अच्छा है। और आप देख सकते हैं पीछे का जो बम्पर है, पीछे की साइड में भी अच्छे से फिनिशिंग दी गई है। और लेफ़्ट साइड में देखेंगे तो लेफ़्ट साइड में भी बहुत अच्छे से, जो राइट साइड का सेफ है वही लेफ़्ट साइड की सेफ है। तो ये सारा हो गया। अब देखते हैं इधर से, तो दो वाइपर मिलते हैं और काफ़ी अच्छी सुंदर बनावट के साथ में दो वाइपर मिल जाते हैं। अंदर चलने पर मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, तो काफ़ी सुंदर केबिन है अंदर से। यहाँ पर राइट साइड में एक हैंडल मिलता है और यहीं से इसके मिरर को सेट किया जा सकता है, अप डाउन किया जा सकता है विंडो को, यहाँ से लॉक अनलॉक किया जा सकता है सारी विंडो को। फॉक्सवैगन के लोगो मिलता है, एयर बैग मिल जाता है। तो ये सारा है, बहुत सुंदर है। यहाँ से कंट्रोल किया जा सकता है म्यूज़िक सिस्टम को। ये इधर लाइट का है सिस्टम, इंडिकेटर हैं, इधर आपके वाइपर हैं। तो ये लो हाई के ये दोनों साइडों में दिए हुए हैं। सेवन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम मिल जाता है, एसी के वेंट मिल जाते हैं, यहाँ से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। एसी के कुछ नीचे बटन मिल जाते हैं, यहाँ से कम ज़्यादा लो हाई मीडियम कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ स्पेस मिलता है, आप फ़ोन रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं। यहाँ पर बारह वोल्ट का चार्जर मिल जाता है और ये इसके मैनुअल गियर बॉक्स, छः गियर आगे पीछे के मिलते हैं। एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और यहाँ पर आप बोतल होल्डर मिलते हैं, बोतल रख सकते हैं और यहाँ पर आराम से अपनी कोनी यानी बाहों को टच रख सकते हैं। मिरर मिलता है पीछे देखने के लिए और यहाँ पर कुछ लाइटें मिलती हैं और मिरर यहाँ पर नहीं मिलता ड्राइवर साइड का, दूसरी साइड में मिरर मिल जाता है देखने के लिए, जो पैसेंजर सीट होती है उसके लिए। यहाँ पर एक ग्लव बॉक्स मिलता है और इसमें काफ़ी सामान आप आराम से रख सकते हैं और काफ़ी हैवी वजन के साथ में। तो बहुत सुंदर केबिन है, डैशबोर्ड बहुत प्यारा है, डबल टोन में डैशबोर्ड है, यहाँ पर इतनी प्यारी शाइनिंग है, मतलब बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत अच्छी है। और अब हम देखते हैं इसके राइट साइड में, तो आपको यहाँ से लाइट को अप डाउन करने का भी सिस्टम मिल जाता है। इसके अंदर पुश स्टार्ट बटन नहीं है, की से ही आपको इस कार को स्टार्ट करना पड़ेगा और यहाँ पर हैंडल को एडजस्ट कर सकते हैं आप, अप डाउन कर सकते हैं। इस मॉडल में ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल नहीं मिलता। दूसरी साइड चलते हैं और दूसरी विंडो को देखते हैं, लेकिन इसके अंदर आपको चारों विंडो पावर मिल जाएंगी, यानी कि चारों शीशों को अप डाउन आप पावर से यानी बटन से ही कर सकते हैं। दूसरी साइड चलते हैं, दूसरी साइड चलने पे देखेंगे और काफ़ी अच्छी, मतलब कि बहुत अच्छा फीलिंग आती है बैठने के बाद। तो पैसेंजर साइड पर अपन पहुँचे तो साइड में यही मिलता है, बस एक बटन मिलता है मिरर को ऊपर नीचे करने का और गेट खोलने का, एक हैंडल मिल जाता है, बोतल होल्डर मिल जाता है।
एसी के वेंट मिल जाते हैं और यहाँ से बैठने के बाद आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर ग्लव बॉक्स मिलता है और एयर बैग भी मिलता है इस साइड में, मतलब पैसेंजर साइड को एक एयर बैग भी मिल जाता है, तो वो भी काफ़ी है और अच्छी फील आती है। मतलब कि पैसेंजर साइड से देखने पर भी काफ़ी अच्छी फील आती है इसमें। डिजिटल ऑटोमीटर मिल जाता है, पावर मिरर मिल जाते हैं, तो ये भी है। और इसके जो हम बैक साइड में मिरर देखते हैं, ड्राइवर साइड या पैसेंजर साइड, तो पावर मिलते हैं। पीछे की साइड बैठने पर देखेंगे कैसा लेग रूम है, तो काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है लेग रूम और हेड रूम का। पीछे की साइड में दो एसी इवेंट मिल जाते हैं और बेस मॉडल में यहाँ पर मोबाइल चार्जर नहीं मिलते। राइट साइड में भी इसी टाइप का पूरा सिस्टम मिलता है, ऊपर लाइटें मिल जाती हैं रात में, मतलब कि कार में देखने के लिए आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, तो ये है। और पीछे से बैठ के फील कुछ इस प्रकार से आती है, कुछ इस प्रकार से सारा केबिन आपको पीछे से बैठने पर दिखाई देगा। तो ये काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा है, मतलब काफ़ी अच्छा प्रीमियम लुक आता है इसमें। और एक एसयूवी में बैठने के बाद जैसा लगता है, मतलब एक वैसा ही फीलिंग इसके अंदर आती है। और एसी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी चिल्ड करता है और इसी के साथ हीटर भी इसके अंदर मिलता है। सर्दियों के मौसम में काफ़ी बेनिफिट मिलता है। पीछे की साइड देखेंगे तो पीछे की साइड कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा, तो काफ़ी अच्छा स्पेस दिखाई देता है। आप यहाँ पर सामान भी रख सकते हैं। बाकी ये सब है। और यहाँ पर हैंडल का पकड़ने का है राइट साइड में, लेफ्ट साइड में, और यहाँ पर मिरर, मिरर को अप डाउन करने का भी सिस्टम पीछे की विंडो में दिया गया है। इसको ड्राइवर नहीं करेगा कंट्रोल, इस पर पैसेंजर बैठने के बाद खुद भी कंट्रोल कर सकते हैं। इस प्रकार से एक एसयूवी होनी चाहिए, उसी प्रकार से ये कार एक फीलिंग देती है। बी एस सिक्स इंजन के साथ में आती है। इसके कर्व वेट की बात करें तो 1205 केजी वेट है इसके अंदर, यानी 12 कुंटल 5 किलो वजन है, 5 डोर हैं। और व्हील बेस की बात करें तो छब्बीस सौ इक्यावन एम एम के व्हील बेस भी मिल जाते हैं। बात करते हैं इसके हेडलैम्प की, तो हेडलैम्प भी एडजस्टेबल मिल जाते हैं। अब मैं अपने व्यू से बताता हूं कि इस कार को फॉक्सवैगन कंपनी ने बनाने में पूरी जी जान डाल दी है। बैठने के बाद अच्छी फीलिंग आती है, सब कुछ अच्छा लगता है, बाहर से लुक प्रीमियम लगता है, बहुत बेस्ट कार बनाई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मिलते हैं इसी प्रकार की नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।